नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका Gyan Ganga Ayurveda classes में। माइसेल्फ Dr Anil Patel. आज हम लोग नर्वस सिस्टम के अंतर्गत Spinal cord के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। तो देखते हैं कि Spinal cord क्या है, किस तरह से इसका एक्सटर्नल फीचर्स और इसका एक्सप्लेनेशन है। आइए उसको डिटेल समझते हैं। जैसा कि पता है स्पाइनल, जब हम लोगों ने नर्वस सिस्टम की बात किया था तो हम लोग नर्वस सिस्टम के अंतर्गत पढ़ रहे हैं। नर्वस सिस्टम को हम लोगों ने जब क्लासीफाई किया था, अर्थात उसको डिवाइड किया था, तो उसको हम लोगों ने सबसे पहले दो पार्ट में डिवाइड किया था। तो नर्वस सिस्टम को हम लोगों ने दो पार्ट में कौन था डिवाइड किया था? पहला पार्ट था सेंट्रल नर्वस सिस्टम, दूसरा पार्ट था पेरिफेरल नर्वस सिस्टम। तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम में जो फिर उसमें दो पार्ट थे, ब्रेन और दूसरा पार्ट था Spinal cord. तो कहीं ना कहीं जो Spinal cord है एक तरह से सेंट्रल नर्वस सिस्टम का एक पार्ट होता है। तो कहीं ना कहीं इसका जो रिलेशन होता है ब्रेन से होता है। तो हम लोग जानते हैं कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम में दो कंटेंट होते हैं, दो ऑर्गन या विसरा होते हैं। एक तो ब्रेन होता है, दूसरा Spinal cord होता है। तो देखते हैं कि ब्रेन का, ब्रेन से ही अटैच वो Spinal cord भी होगा। तो जैसा कि देख रहे होंगे ये ब्रेन है और इसके नीचे जो पार्ट हम लोग देख रहे हैं ये यहाँ तक Spinal cord है। तो आइए देखते हैं कि ब्रेन के जो डिफरेंट पार्ट्स थे, अर्थात ब्रेन का कौन सा पार्ट नीचे की तरफ आया उसको हम लोग Spinal cord का नाम दिए। हम लोगों ने ब्रेन को कितने पार्ट में पढ़ा था? थ्री पार्ट्स में, अर्थात थ्री पार्ट से मिलकर ब्रेन बना होता है, fore brain, mid brain, hind brain. Fore brain में हम लोगों ने कहा था कि सेरेब्रल हेमिस्फीयर और जो भी लेटरल वेंट्रिकल होते हैं वो दोनों बने होते हैं। और उसके बाद हम लोगों ने देखा था कि उसके, उसका जो ये तो टीलेनसेफेलान का पार्ट था, उसमें डायनसेफेलान अर्थात फोर ब्रेन में दूसरा पार्ट था डायनसेफेलान, उसमें देखा था कि उसमें एक तरह से हम लोगों ने देखा था thalamus, hypothalamus, epithalamus, subthalamus, amygdala, hippocampal इत्यादि जो स्ट्रक्चर्स थे। साथ ही साथ जो कैविटी थी इसको हम लोगों ने थर्ड वेंट्रिकल नाम दिया था। ये जो स्ट्रक्चर्स थे कहीं ना कहीं डायनसेफेलान से बना था, अर्थात ये फोर ब्रेन का पार्ट है। ये फोर ब्रेन की बात खत्म हो जाती है। दूसरे नंबर पर आता है मिड ब्रेन। मिड ब्रेन की बात करते हैं तो मिड ब्रेन देखते हैं कि मिड ब्रेन कोई स्पेसिफिक स्ट्रक्चर्स नहीं है, उसमें कोई स्पेसिफिक वेरिएशन नहीं हुआ है। तो mid brain simply mid brain है। और उसके बाद मिड ब्रेन के जस्ट बाद, मिड ब्रेन के बाद हम लोग देखते हैं हाइंड ब्रेन। हाइंड ब्रेन में हम लोग देखते हैं तीन कंटेंट मेन थे। तो देखते हैं कि एंटीरियर पार्ट में तो सबसे पहले मिड ब्रेन के जस्ट बिलो एंटीरियर पार्ट में क्या था, वो था पॉन्स, और उसके पॉन्स के पीछे क्या था, सेरिबेलम। पॉन्स के पीछे क्या था, सेरिबेलम था। और पॉन्स के बिलो, मतलब पॉन्स और सेरिबेलम के बिलो स्ट्रक्चर्स क्या था, सबसे lowest part of the brain is medulla oblongata. Lowest part of the brain is medulla oblongata, अर्थात हाइंड ब्रेन के जो तीन पार्ट थे, सबसे नंबर एक पे पॉन्स, उसी से अटैच था सेरिबेलम, और उसके नीचे था, दोनों के नीचे क्या था, मेडुला ऑब्लांगेटा। तो मेडुला ऑब्लांगेटा तक हम लोगों ने ब्रेन की बात किया। अब कहीं ना कहीं जो मेडुला ऑब्लांगेटा के बिलो जो स्ट्रक्चर्स एक्सटेंड हुआ है, मान लीजिए एक मेडुला ऑब्लांगेटा है और इसी से एक कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर डाउनवर्ड आया है, उसको हम बोलेंगे Spinal cord. तो ये Spinal cord क्या है, मेडुला ऑब्लांगेटा के मतलब ब्रेन के मेडुला ऑब्लांगेटा का एक्सटेंशन होता है। तो यहाँ देख रहे होंगे कि इस तरह से कुछ यहाँ दिखाया गया है। और इनका फिर देखेंगे इसके बारे में कि अब जब ये डेलिकेट स्ट्रक्चर्स होता है और कहीं ना कहीं जो नर्वस सेंट्रल नर्वस सिस्टम का पार्ट होता है तो इनको प्रोटेक्शन की भी ज़रूरत पड़ती है। कहीं ना कहीं अगर मान लो चलते फिरते एक्सीडेंट होता है या कुछ इस तरह से, तो सामान्यतः इस डैमेज नहीं होता, तो कहीं ना कहीं प्रोटेक्शन क्या होता है, तो सबसे पहले हम उसके प्रोटेक्शन की बात करेंगे जो प्रोटेक्ट करता है। तो इसमें देखेंगे सबसे पहले वर्टिब्रल कॉलम होता है। तो वर्टिब्रल कॉलम क्या होता है, जो हम लोग का बैकबोन होता है, जिसको हम लोग कहते हैं बैकबोन, रीढ़ की हड्डी या बैकबोन होता है। बैकबोन जो एक बोन दूसरे बोन पे कुछ इस तरह से अरेंज होती है जिसकी वजह से उसमें एक वर्टिब्रल कैनाल बन जाता है। तो उसी वर्टिब्रल कैनाल के थ्रू, मान लीजिए एक वर्टिब्री है, दूसरी वर्टिब्री इस तरह से है, तो एक वर्टिब्री दूसरे के साथ मिला हुआ है, लेकिन इसी के बीच में एक कैनाल होता है। इसी कैनाल के थ्रू क्या होता है, Spinal cord लोअर डाउन तक जाता है। तो उसी वर्टिब्रल जो कैनाल होता है उसी में हम लोग का जो Spinal cord फिट होता है या सुरक्षित होता है। उसके बाद देखेंगे वर्टिब्रल कैनाल के जस्ट नीचे उसके दूसरी जो एक प्रोटेक्टिंग लेयर होता है that is called meninges. Meninges हम लोग जानते हैं, जैसा कि हम लोगों ने ब्रेन में देखा था। तो इसके थ्री लेयर्स होते हैं। आउटर मोस्ट जो लेयर होता है ड्यूरा मैटर होता है। ड्यूरा मैटर के जस्ट बिलो क्या होता है, अरेक्नॉइड होता है। और अरेक्नॉइड के सबसे नीचे अर्थात जो Spinal cord से डायरेक्ट, मान लीजिए Spinal cord है, इसके डायरेक्ट अटैच कौन सी लेयर होगी, पाया मैटर, उसके ऊपर अरेक्नॉइड और सबसे बाहर की तरफ ड्यूरा मैटर होगी। तो इस तरह से हम लोगों ने थ्री लेयर देखा था और इस तरह से Spinal cord का प्रोटेक्शन हो जाता है। तो आइए देखते हैं कि इस तरह से इसको और डिटेल पढ़ते हैं। देखेंगे इस Spinal cord का दूसरा नाम क्या है, स्पाइनल मेडुला। Spinal cord को हम लोग स्पाइनल मेडुला भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि मेडुला मेडुला ऑब्लांगेटा या मेडुला का ही वो एक्सटेंशन होता है, ब्रेन के मेडुला का ही एक्सटेंशन है Spinal cord, इसलिए उसका दूसरा नाम है स्पाइनल मेडुला। तो प्रश्न पूछा जाएगा कि spinal cord also known है स्पाइनल मेडुला। उसका दूसरा नाम और भी देखेंगे मेडुला स्पाइनलिस, तो रिवर्स कर दिया मेडुला स्पाइनलिस। तो या तो स्पाइनल मेडुला कहिए या मेडुला स्पाइनलिस कहिए या Spinal cord कहिए, तीनों एक ही नाम है। फिर देखते हैं यहाँ पर इसके बारे में कि most important content of vertebral canal. जैसा कि हम लोगों ने इससे पहले देखा, इसके प्रोटेक्टिंग लेयर में सबसे मोस्ट प्रोटेक्टिंग लेयर में जो कहीं ना कहीं वर्टिब्री थी, तो वर्टिब्रल कैनाल जो जो एक वर्टिब्री के बाद दूसरी वर्टिब्री, दूसरी बाद तीसरी वर्टिब्री, इस तरह से अरेंजमेंट होता है। उनमें वर्टिब्रल एक कैनाल लाइक स्ट्रक्चर से या एक हॉलो स्ट्रक्चर्स बन जाता है, canal like tube like structure बन जाएगा। उस वर्टिब्रल कैनाल में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट उसका कंटेंट होता है वो होता है आपका Spinal cord होता है। साथ ही साथ कहीं ना कहीं वर्टिब्रल आर्टरी होती है, वर्टिब्रल आर्टरी जो कि ब्रेन में जाती है और सर्कल सर्कल ऑफ विलिस अर्थात ब्रेन को ब्लड सप्लाई देती है। तो वर्टिब्रल आर्टरी इसी से थ्रू ऊपर की तरफ बढ़ती है। देखेंगे मोस्ट Most important content of vertebral canal is spinal cord. फिर देखेंगे बिगनिंग। अब Spinal cord की बिगनिंग किस लेवल से हो रही है और एंड किस लेवल पे हो रहा है। कहें हम लोग कह रहे थे कि Spinal cord जो किससे एंड स्टार्ट किससे हो रहा है, तो ब्रेन के मेडुला ऑब्लांगेटा से शुरू हो रहा है और कहाँ तक जाएगा Spinal cord, कहाँ तक जाएगा, क्या पूरे तरह से वर्टिब्रल जो वर्टिब्रल कॉलम होता है, इस जो बैकबोन होती है, क्या पूरे लेंथ में हम लोग का Spinal cord है। तो इसको हम लोग क्लियर कट करते हैं। तो देखते हैं कि यहाँ पर बिगनिंग की बात कर रहा था, Spinal cord की बिगनिंग कहाँ से है, downward extension of medulla oblongata. तो हम लोग को पता है कि मेडुला ऑब्लांगेटा का ही एक्सटेंशन है, डाउनवर्ड एक्सटेंशन होगा। तो यहाँ पर ब्रेन है, या इसका डाउनवर्ड एक्सटेंशन है मेडुला ऑब्लांगेटा का। फिर देखेंगे किस लेवल से शुरू होता है, मेडुला ऑब्लांगेटा के किस लेवल से शुरू होता है, at the level of upper border of first cervical vertebra. तो जो फर्स्ट सर्वाइकल वर्टिब्रा है इस लेवल पे होती है, उसी के लेवल से उसके अपर बॉर्डर से शुरू होता है बिगिनिंग, अर्थात मेडुला ऑब्लांगेटा Spinal cord का। अब देखते हैं एंड कहाँ हो रहा है। स्टार्ट तो मेडुला ऑब्लांगेटा से हो रहा है, अर्थात तो फर्स्ट सर्वाइकल वर्टिब्रा के अपर लेवल से हो रहा है। एंड किस लेवल पे हो रहा है या किस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर पर हो रहा है, लोअर बॉर्डर। एंड कहाँ हो रहा है, lower border of first lumbar vertebrae. तो lower border of L one vertebra adult के केस में है, बट बच्चों के केस में कहा जाए तो इन चिल्ड्रन केस में हो जाएगा एल वन की जगह पर थर्ड लंबर वर्टिब्री लेवल पे ये एंड होती है। अब देखते हैं कि यहाँ पर एक्सटेंशन की बात करते हैं तो कहाँ से कहाँ तक हो गया, upper border of first cervical vertebra से लेकर lower upper lower border of first lumbar vertebra तक इसका एक्सटेंशन होता है। तो मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक ये देखेंगे, ये, ये सी वन से लेकर एल वन तक इसका एक्सटेंशन बताया गया है। तो इस तरह से बातें हम लोग ने किया है। अब बात करते हैं कि क्या इसका लेंथ, जैसा देख रहे हैं कि लेंथ जो है ये यहाँ से लेकर यहाँ तक है, लेकिन हम लोग का वर्टिब्रल कॉलम, वर्टिब्रल कॉलम तो यहाँ तक है। इसका मतलब कि ये जो पूरा पूरा जो वर्टिब जो बैकबोन की जो कैनाल होती है उस पूरे कैनाल में नहीं होती है, उसके कुछ ही पार्ट में होती है। तो अपर टू थर्ड पार्ट में देखेंगे, अपर टू थर्ड पार्ट में, इसका मतलब लोअर वन थर्ड पार्ट में इस तरह से Spinal cord नहीं होता है, तो अपर टू थर्ड पार्ट में ही ऑक्यूपाई करता है, लॉज करता है हम लोग का वर्टिब्रल Spinal cord. फिर देखते हैं कि इसके एक्सटेंशन देख लिया। अब यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर एक इसको थोड़ा सा देखेंगे, यहाँ पर ये साइड में क्या है, डिफरेंट नर्व निकल रही हैं, तो यहाँ पर डिफरेंट सेगमेंट की बात कर रहे हैं। तो देखेंगे यहाँ पर सी वन से शुरू हो रहा है, सी वन से सी एट तक हम लोग नाम दिए हैं सर्वाइकल सेगमेंट। तो सर्वाइकल सेगमेंट जिस तरह से था हम लोग वर्टिब्री के रिस्पेक्ट में लेते हैं, उसी तरह से एक लेवल नीचे जाएंगे तो सी वन से लेकर सी एट तक क्या था, सर्वाइकल सेगमेंट है। Spinal cord का डिफरेंट सेगमेंट है, मीन्स यहाँ से डिफरेंट नर्व निकल रही हैं, तो उसके बेसिस पे हम लोग कहेंगे इसको सर्वाइकल Cervical segment C one to C eight है। फिर देखेंगे सी एट के जस्ट बिलो, सी एट के जस्ट बिलो लोअर बॉर्डर से देखेंगे और जहाँ टी वन शुरू होता है वहाँ से लेकर कहाँ तक, ट्वेल्व, टी ट्वेल्व तक, टी ट्वेल्व तक जो सेगमेंट है पूरा पूरा थोरेसिक सेगमेंट कहला जाएगा। अर्थात सी एट के लोअर बॉर्डर से लेकर टी ट्वेल्व के, टी ट्वेल्व के लोअर बॉर्डर तक ये क्या हो जाएगा, आपका थोरेसिक सेगमेंट हो जाएगा। थोरेसिक वर्टिब्री के रिस्पेक्ट में कुछ स्पाइनल नर्व निकलेंगे। फिर देखेंगे यहाँ पर ये जो छोटा सा पार्ट है, यहाँ पर एक छोटा सा पार्ट है, यहाँ से लंबर लंबर सैक्रल और कॉक्सीजियल सेगमेंट निकलते हैं। और इन पूरे तीनों नामों को cervical segment of spinal cord, thoracic segment of spinal cord and lumbar sacral coccygeal segment of spinal cord को तीनों को ऐड करते हैं तो कहीं ना कहीं एक तरह से Spinal cord कहला जाता है। तीनों सब मिलके Spinal cord का लेंथ बनाते हैं। यहाँ देख रहे होंगे जहाँ पर Spinal cord जहाँ पर ये एंड हो रहा है, जहाँ पर एंड हो रहा है डायग्राम में थोड़ा सा इसमें देख लेंगे। ये, ये जो डायग्राम हम लोग का ये lower part of spinal cord हम लोगों ने यहाँ कट सेक्शन किया है, इसको हम लोग थोड़ा सा मैग्नीफाइड किए हैं। तो यहाँ पर देखेंगे थोड़ा सा डिटेल में कि ये जो पार्ट है lower part of spinal cord, कहीं ना कहीं देखेंगे इसको हम लोगों ने मैग्नीफाई किया तो देखेंगे magnified lower, magnified lower end of spinal cord को डिटेल में देख रहे हैं। तो ये जो लोअर पार्ट है कहीं ना कहीं देखेंगे कुछ स्ट्रक्चर जैसे ये, ये आ रहा है तो टेपर्ड हो गया, अर्थात कोनिकल हो गया, इस तरह से आते हुए कोनिकल हो गया, तो कोनिकल लाइक स्ट्रक्चर्स बन जाता है। इसको हम लोग नाम देते हैं एक तरह से, क्या नाम देते हैं, एक तरह से फील, इसको देते हैं कोनस मेडुलरिस। तो ये जो कोनिकल लाइक स्ट्रक्चर जो Spinal cord का, सॉरी ये पार्ट नहीं, ये वाला पार्ट, ये वाला पार्ट देखेंगे एक्चुअली हम लोग यहाँ से ये कट सेक्शन किए हैं, तो ये पार्ट जो लोअर पार्ट है तो ये तो पूरा ब्लैक वाला पार्ट है, और ये जो रेड वाला पार्ट है हम लोगों ने ये पार्ट दिखाया है, इसका ये लोअर इत, इतना सेक्शन ये पूरा दिखाया गया है। तो यहाँ देख रहे होंगे कि ये Spinal cord ये वाला पार्ट है, यहाँ एंड हो रहा है, इस लेवल पे एंड हो रहा है, Spinal cord इस लेवल पे एंड हो रहा है, इसका मतलब इस लेवल पे एंड हो जा रहा है। इस लेवल पे देखेंगे Spinal cord क्या है, थोड़ा जो शेप होता है वो एक तरह से कोन लाइक होता है, कोनिकल लाइक होता है, इसलिए उसका नाम दिया गया कोनस मेडुलरिस। तो अर्थात यहाँ पर देखेंगे कोनस मेडुलरिस क्या है, lowest part of the spinal cord. तो lowest part of the spinal cord is known as conus medullaris. उसके बाद देखेंगे यहाँ पर जो भी स्ट्रक्चर्स हैं, यहाँ डिफरेंट नर्व निचल निकल रहे हैं, और कोनस मेडुलरिस के नीचे देखेंगे तो फिलम टर्मिनल, यहाँ पर देखेंगे जो डिफरेंट नर्व हैं, ये डिफरेंट नर्व हैं, ये स्ट्रक्चर देख रहे होंगे तो डिफरेंट नर्व हैं। यहाँ पर जो नर्व का अरेंजमेंट है कोनस मेडुलरिस के नीचे, अर्थात जो कोनिकल स्ट्रक्चर होता है एंड ऑफ Spinal cord होता है, उसके बिलो देखेंगे नर्व क्या होता है, एक तरह से हार्श टेल लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं। तो यहाँ पर लगता है कि जैसे घोड़े की जो पूंछ होती है उसमें एक एक हेयर होते हैं, तो उसका जो अरेंजमेंट कुछ इसी तरह से होता है, इसको बोलते हैं कॉर्डा इक्विना। इसको बोलते हैं कॉर्डा इक्विना। कॉर्डा इक्विना मतलब हार्श Tail like structure, horse tail like structure बनाते हैं, इसलिए इसको बोलते हैं कॉडा इक्विना। अब यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर कोनस मेडुलरिस के बाद फिलम टर्मिनल की बात कर रहे हैं, तो फिलम टर्मिनल की बात करेंगे तो फिलम टर्म, फिलम टर्मिनल क्या है, हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर जो Spinal cord है, ये Spinal cord है, Spinal cord पे तीन कवरिंग होती है। Spinal cord पे तीन कवरिंग होती है। सबसे इनर कवरिंग कौन सी है, ये देख रहे होंगे पाया मैटर है। सबसे इनर कवरिंग कौन सी है, पाया मैटर है। और यहाँ पर जो देख रहे होंगे, यहाँ पर ये दो, उसके ऊपर अरेक्नॉइड और उसके ऊपर ड्यूरा मैटर। तो ड्यूरा मैटर अरेक्नॉइड बाहर साइड में है, पाया मैटर सबसे ऊपर साइड में कवरिंग होती, सबसे नीचे की तरफ कवरिंग होती है, मीन्स Spinal cord के डायरेक्टली अटैच कौन सी होती है, अरे पाया मैटर, उसके ऊपर होती है अरेक्नॉइड और सबसे ऊपर होती है ड्यूरा मैटर। तो ये तीनों कवरिंग है। लेकिन कोनस मेडुलरिस जो लेवल है जहां Spinal cord एंड हो रहा है, उस लेवल पे क्या हो रहा है कि जो पाया मैटर का जो कवरिंग है कंप्लीट हो जा रहा है, क्योंकि पाया मैटर तो कवर कर रहा है इसी तरह से Spinal cord को, तो यहाँ पर ये एंड हो जाएगा। लेकिन लेकिन इसका एक एक्सटेंशन डाउनवर्ड जाएगा, ड्यूरा मैटर एक तरह से उसका extension as a cord like structure जाएगा। तो देख रहे होंगे ये एक्सटेंशन नीचे की तरफ तक आया है, जो ये एक्सटेंशन है, एक्सटेंडेड पार्ट है, ये एक तरह से पाया मैटर का एक्सटेंशन नीचे की तरफ आया है और नीचे की तरफ आया है। तो देख रहे होंगे कि यहाँ पर ये जो स्ट्रक्चर्स और स्ट्रक्चर्स क्या थी, ये कवरिंग की क्या बची हुई है, उसको हम लोग बोलेंगे ड्यूरा मैटर और अरेक्नॉइड अभी बचा हुआ है। ड्यूरा मैटर अरेक्नॉइड पूरा नीचे तक जाता है, लेकिन पाया मैटर इसी लेवल पे खत्म हो जाता है, उसका एक्सटेंशन एक तरह से हो जाता है, उसको हम बोलते हैं फाइलम टर्मिनल। फाइलम टर्मिनल क्या है देखेंगे, फाइलम फिलम टर्मिनल या फाइलम टर्मिनल, इसको देखेंगे। तो यहाँ देखेंगे फाइलम टर्मिनल क्या है, एक तरह से प्रोलॉन्गेशन ऑफ पाया मैटर। जो पाया मैटर जहां कोनस मेडुलरिस के लेवल पे एंड हो जा रही है, उसके बिलो एक कॉर्ड लाइक स्ट्रक्चर जा रहा है, एक रस्सी की तरह स्ट्रक्चर जा रहा है, उसको बोलेंगे प्रोलॉन्गेशन ऑफ पाया मैटर। एक्चुअली ये एंड होती है at the level of conus medullaris पे। अभी देखते हैं कि यहाँ पर जो पार्ट कोनस मेडुलरिस का है, फाइलम टर्मिनल का है, वो फाइनल टर्मिनल जब तक ये देख रहे हैं फाइनल टर्मिनल है, ये जब तक मान लीजिए ये ड्यूरा मैटर और अरेक्नॉइड या ड्यूरल सैक से कवर होगा, तो ड्यूरा मैटर जहां कहां खत्म हो रहा है, lower end of dural sac at the level of S two vertebrae. तो ड्यूरा मैटर तो यहाँ कंप्लीट हो रहा है, लेकिन इसके अंदर से अभी आ रहा है और एक तरह से पाया मैटर का एक्सटेंशन आ रहा है। तो कहीं ना कहीं जब तक ड्यूरा मैटर के से कवर है, ड्यूरा मैटर इसको कवर कर रहा है इस फाइलम टर्मिनल को, उसका नाम देंगे फाइलम टर्मिनल इंटरनम। तो ध्यान दीजिएगा इंटरनम, इंटरनम कहने का मतलब ये है कि कहीं ना कहीं उसके चारों तरफ ड्यूरा मैटर की कवरिंग है। जैसे ही ये ड्यूरा, ड्यूरा मैटर के सैक, ड्यूरल सैक के बाहर आ गया, इसका मतलब इसका अब ड्यूरा मैटर की कवरिंग नहीं है, सिर्फ पाया मैटर है, तो उसको बोलेंगे फाइलम टर्मिनल एक्सटर्नम। तो एक्सटर्नम का मतलब होता है कि उस पर ड्यूरल सैक या ड्यूरा मैटर की कवरिंग नहीं है। अब यहाँ पर देखेंगे यहाँ पर इंटरनम एक्सटर्नम हो गया। इंटरनम का मतलब समझ लिया आपने, क्योंकि उसके ऊपर क्या है, ड्यूरल सैक था, ड्यूरा मैटर कवरिंग थी। और एक्सटर्नम का मतलब कि जहाँ पर ड्यूरल सैक या ड्यूरा मैटर कंप्लीट हो गया उसके बिलो भी जो पाया मैटर का एक्सटेंशन जाता है, जिसको बोलते हैं फाइलम टर्मिनल। अब देखेंगे कि ये जो फाइलम टर्मिनल है जो नीचे की तरफ जा रहा है कहाँ तक जाएगा, नीचे तरफ जा रहा है कहाँ तक जाएगा, तो दिया हुआ है अटैच्ड एट, जो extension or filum terminal attached at the posterior surface of first piece of coccyx. जो कॉकिक्स बोन होता है सबसे लोएस्ट पार्ट होता है सैक्रल कॉक्सीजियल, जो कॉकिक्स बोन होता है उसके फर्स्ट पीस पे जाके ये एंड हो जाएगा, अटैच हो जाएगा, उसको बांध देगा। क्योंकि मान लीजिए पाया मैटर क्या होगा, अगर वर्टिब्रल Spinal cord अगर ऊपर से लटका हुआ है, अगर उसका नीचे से अगर कोई बांधा स्ट्रक्चर अटैचमेंट नहीं है तो हमेशा मूवमेंट करता रहेगा। तो मूवमेंट जैसे कोई स्ट्रक्चर्स है, या मान लीजिए ये एंड हो जा रहा है Spinal cord और इसमें से एक धागा लगाकर नीचे तक बांध देंगे तो ये हिलेगा नहीं ज़्यादा, मतलब अपनी जगह फिक्स रहेगा। तो क्या कर रहा है, फिलम टर्मिनल जो पायामीटर का एक्सटेंशन होता है, प्रोलॉन्गेशन होता है, attach at the posterior surface of first piece of coccyx, मतलब लोएस्ट पे जाता है। फिर देखेंगे Spinal cord का टोटल लेंथ कितना होता है, तो Spinal cord का लेंथ, पूरा लेंथ जो होता है 45 सेंटीमीटर होता है और लगभग 18 इंच होता है। फिर देखेंगे अगर शेप की बात करेंगे तो क्या ये राउंडेड स्ट्रक्चर है? नहीं, ये एक तरह से फ्लैटेंड सिलेंडर लाइक स्ट्रक्चर होता है। जैसे सिलेंडर है, ये सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर है, लेकिन इसको हम कंप्रेस कर दे तो ये कहीं ना कहीं चिपटा थोड़ा सा हो जाएगा। तो कह रहा है रिजेंबल्स ए फ्लैटेंड सिलेंडर। बोला गया है कि इट इज नॉट, इसका थिकनेस, जो भी थिकनेस क्या रेगुलर थिकनेस होती है? नहीं, कहीं मोटा कहीं पतला, कहीं मोटा कहीं पतला। तो कह रहा है नॉट यूनिफॉर्म थिकनेस, तो थिकनेस या मोटाई जो होती है बराबर नहीं होती है, कहीं मोटा कहीं पतला होता है। फिर थर्ड पॉइंट देखेंगे इसका वेट कितना होता है। लेंथ आप लोगों ने देखा कि 45 सेंटीमीटर होता है, वेट कितना होता है 30 ग्राम्स होता है, 30 ग्राम होता है। और इस तरह से हम लोगों ने पाया मैटर को देखा और पढ़ा। तो इस तरह से हम लोगों ने पाया मैटर को पढ़ा और इसका डिटेल फंक्शन हम लोग बाद में पढ़ेंगे। धन्यवाद।